हेलो students, क्लास थर्ड। बच्चों, आइए आपकी hindi ग्रामर की क्लास स्टार्ट करती हैं। hindi ग्रामर में मैं आज आपको टॉपिक दे रही हूँ अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। ठीक है, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द मीन्स होता है, यहाँ पर अनेक शब्द दिए हैं, ये शब्द है ना अलग अलग, अनेक शब्दों के लिए हमने यहाँ पर एक शब्द दिया है कि इसका मीनिंग क्या निकल रहा है, उसके लिए एक शब्द। ठीक है, मैं आपको ये एट दे रही हूँ, ये आप पहले hindi ग्रामर की कॉपी में अपने नोट डाउन करेंगे। कैसे करेंगे पहले आप समझ लो इसको। ऊपर सबसे पहले हेडिंग डाल देंगे। नंबर वन है जिसमें दया की भावना हो, मतलब एक ऐसा इंसान जिसमें दया की भावना होती है, जिसमें दूसरों को लेकर दया भी रहती है, है ना, तो उसको क्या बोलते हैं हम? दयालु। क्या बोलते हैं? दयालु। ठीक है, समझ में आया? तो इसका मतलब हुआ अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। यहाँ पूरी बात कही है कि जिसमें दया की भावना हो उसको क्या बोलते हैं हम? दयालु। तो आपको पेपर में ये दिया जाएगा, आप उसके लिए एक शब्द अपने आप लिखेंगे। ठीक है, नंबर टू है जो आलस करे, जो आलस करता है, है ना, वो क्या कहलाता है? आलसी। आलस मतलब आप जानते हैं जैसे किसी काम की बोला हाँ अभी कर लेंगे, मतलब वो काम ऐसे पेंडिंग पड़ा हुआ है, नहीं किया, तो वो क्या होता है? जो आलस करे आलसी। मीन्स जैसे मैंने आपको काम करने के लिए दिया है कि आप ये काम नोट डाउन कर लें, आप आज भी नहीं कर रहे हो, कल करेंगे, तो क्या है? आलसी है ये बच्चा, कि ये नहीं है कि हैंड टू हैंड काम कर ले, है ना। तो जो आलस करे आलसी। नंबर थ्री, जिसकी तबीयत ठीक ना हो उसको क्या कहते हैं? बीमार कहते हैं ना, बीमार। नंबर फोर, जो प्रतिदिन होता है, प्रतिदिन मतलब जो डेली होता है, प्रतिदिन का मतलब होता है डेली, जो प्रतिदिन होता है उसको क्या बोलते हैं? दैनिक। ठीक है, जो हमारे दैनिक काम होते हैं उनको बोलते हैं प्रत, मतलब प्रतिदिन। प्रतिदिन का मतलब है जो हमारा डेली का काम है। जैसे हमारा डेली का काम होता है कि ब्रश करना है, नहाना है, डेली हमें खाना खाना है, तो ये हमारा क्या है, जो प्रतिदिन होता है वो क्या कहलाता है? दैनिक। नंबर फाइव, जो मास में एक बार होता है, मास मीन्स महीना, मास क्या होता है? महीना, महीना को बोलते हैं मास। जो मास में एक बार होता है, जो महीने में एक ही बार होता है, वो क्या कहलाता है? मासिक। क्या कहलाता है? मासिक। नंबर सिक्स, जो वर्ष में एक बार होता है, वर्ष होता है साल, पूरे साल में, जनवरी टू दिसंबर, पूरे साल में एक बार होता है, वो कहलाता है वार्षिक। ठीक है, जो प्रतिदिन होता है वो दैनिक, जो मास में एक बार होता है वो मासिक, जो वर्ष में एक बार होता है वो वार्षिक। चित्र बनाने वाला चित्रकार, जो चित्र बनाता है वो क्या कहलाता है? चित्रकार। जो बच्चों को शिक्षा दे शिक्षक, जो बच्चों को शिक्षा दे शिक्षा दे मतलब टीचर। जो बच्चों को पढ़ाता है वो क्या कहलाता है? शिक्षक। शिक्षक hindi में शिक्षक बोलते हैं और english में क्या होता है? टीचर। टीचर को शिक्षक बोलते हैं, अध्यापक भी बोलते हैं। यहाँ पर है जो बच्चों को शिक्षा दे शिक्षक, ठीक है। तो मैंने आपको एट दिए हैं, ये आप एट नोट डाउन करेंगे अपनी कॉपी में। और जिसका अगर एक लाइन में पूरा ये मतलब एक ही लाइन में यही आए पूरी लाइन, ये नहीं आए तो ये नहीं है कि आप घिचपिच में यही उतार देंगे, आप इस वर्ड को नेक्स्ट लाइन में लिख देंगे, ठीक है। क्योंकि ये अलग आपको पता चलना चाहिए कि इसके लिए हमने अनेक शब्दों के लिए एक शब्द इसका कौन सा है। आप इसको मिक्सअप करके लिख देंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा। मेरे यहाँ पर स्पेस था इसलिए मैंने यही लिखे हैं, बीच में डैश लगाकर। ऐसे ही आपको करना है। क्लियर बच्चों? तो आज के लिए इतना ही। Thank you.